पिछले कई दिनों के राजनीतिक हथकंडों के बाद महाराष्ट्र में राजनीतिक उठापटक के बीच बीजेपी की सरकार बनने की नौबत आई थी। फड़नवीस को मुख्य बनाए जाने की खबर चल रही थी। तमाम राजनीतिक विश्लेषक तब अचरज में पड़ गए जब महाराष्ट्र के पूर्व cm और बीजेपी नेता devendra fadnavis ने eknath shinde को महाराष्ट्र का नया मुख्यमंत्री बनाने का ऐलान किया। इसके साथ ही उन्होंने ये भी बता दिया कि वो सरकार में शामिल नहीं होंगे। फड़नवीस के इस फैसले ने राजनीतिक पंडितों को चौंका दिया, लेकिन इसके कुछ देर बाद जो हुआ चौंकाने वाली घटना थी। eknath shinde के मुख्यमंत्री बनने के साथ साथ फड़नवीस ने भी उप मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। क्या ये फड़नवीस के पर कतरने की तैयारी थी या उद्धव की महाआघाड़ी पार्टी को खत्म करने का master stroke? अब देखना होगा कि सेना और सेना के बीच कौन किसे निपटाएगा। खेल तो अब शुरू हुआ है, अब जो कुछ करना है जनता ही करेगी। ये रिवर्स स्ट्रोक भी हो सकता है।